दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि आप smartcoin app से पर्सनल loan kaise लेंगे। मैंने smartcoin एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रखा है। डाउनलोड करने के बाद आप इसको ओपन करेंगे। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। तो दोस्तों, smartcoin एप्लीकेशन में कैसे loan के लिए अप्लाई करना होता है, कैसे आपने आपको यहाँ पे रजिस्टर करना होता है, पूरी प्रोसेस हम लोग जानने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको ईजिली समझ आ जाए कि smartcoin एप्लीकेशन के अंदर loan kaise अप्लाई किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं smartcoin एप्लीकेशन से loan kaise लेते हैं, साथ के साथ उस पैसे को अपने Bank Account के अंदर कैसे ट्रांसफर करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल के अंदर smartcoin app डाउनलोड करेंगे। उसके बाद आप ओपन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन आ रहा है go to sign in register, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा साइन अप, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी लैंग्वेज में आप ऐप को चलाना चाह रहे हैं उस लैंग्वेज के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इंग्लिश है, हिंदी है, काफ़ी सारी लैंग्वेज है। आप यहाँ पे कोई से भी कंफर्टेबल लैंग्वेज रख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने इंग्लिश रखा है, आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही दोस्तों आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना फुल नेम देना है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। दोस्तों मोबाइल नंबर वही दीजिएगा जिससे कभी आपने पहले loan लिया हो और दूसरा आपके आधार कार्ड के साथ लिंक हो, तो काफ़ी ज़्यादा जो है आपको बेनिफिट मिलेंगे और loan मिलने में आपको थोड़ी आसानी हो जाएगी। यहाँ पे आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक रेफरेंस कोड मिल जाएगा, उसको आप यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है और इन सारी परमिशंस को आपको अलाउ करना है। नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एग्री एंड कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। देखिए आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपसे लोकेशंस की जो भी परमिशंस यहाँ पे आएगी आपको अलाउ करते जाना है। देर यहाँ पे वेट कर लेना है। तो आपके सामने प्राइवेसी पॉलिसी आएगी, आप यहाँ पे देखिए एक्सेप्ट का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एक्सेप्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको welcome लिखा आ जाएगा। आपसे यहाँ पूछेगा साइन अप विद गूगल, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जो ईमेल आईडी आप देना चाह रहे हैं वो उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पे डिटेल डालनी होगी, यहाँ पे आप फुल नेम देंगे, यहाँ पे मोबाइल नंबर, फिर से आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप अपना डेट ऑफ बर्थ देंगे, कैलेंडर के ऊपर आप क्लिक करना है। यहाँ से आप अपना जेंडर चुनेंगे, मेल है तो मेल के ऊपर क्लिक करेंगे, फीमेल है तो फीमेल के ऊपर क्लिक करेंगे, कोई अदर जेंडर है आपका तो आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू एड्रेस पिन कोड, जिस एड्रेस पर रहते हैं वहाँ का आपको पिन कोड देना है। तो आप यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए सारी डिटेल मैं डाल दूंगा। डिटेल डालने के बाद फिर से आपको कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको अपना एम्प्लॉयमेंट टाइप देना होगा। तो यहाँ से देखिए इस ड्रॉप डाउन मेन्यू के ऊपर मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे आपको बताना होगा कि आप सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉय है, स्टूडेंट है या अदर है। जो भी आपका वर्किंग एरिया रहेगा आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं सैलरीड के ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे आप सैलरीड के ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप की डिटेल देनी होगी। सबसे पहले आप यहाँ पे बताएंगे आप सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयज है, कहाँ पे आप जॉब करते हैं। इस ड्रॉप डाउन के ऊपर क्लिक करके आप चुनेंगे, उसके ऑर्गेनाइजेशन का नाम देंगे। तो आप यहाँ पे बताएंगे आपको सैलरी कैश मिलती है, चेक से मिलती है, आपके बैंक में आती है। इस बॉक्स के अंदर आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालेंगे। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको बताना होगा कि आपकी मंथली इनकम कितनी है। उसके चेक बॉक्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। फिर से आप जो है कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों सारी डिटेल मैंने यहाँ पे डाल दी है। यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे मेरा पैन कार्ड वेरीफाई हो चुका है। अभी मुझे यहाँ पे एक फोर डिजिट का पिन बना लेना है। आप ऐसे बना लेंगे, कोई से भी चार नंबर आप यहाँ पे डालेंगे। फिर से आप जो है कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे। फिर से आपको यहाँ पे कुछ देर वेट करना है। जो भी नंबर आप यहाँ पे प्रोवाइड कराएंगे उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको डालना है। वेरीफाई के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं ओटीपी डाल दूंगा। जैसे ही आप ओटीपी डालेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा अप्लाई, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो देखिए आपके लिए जो भी प्लान रहेगा वो आपको यहाँ पे शो करेगा। तो हमारे लिए देखिए ये प्लान आ चुका है। जो भी loan ऑफर रहेगा वो आपको शो करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमें फर्स्ट टाइम यहाँ से loan मिल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों इन्होंने हमें टाइम ड्यूरेशन काफी कम दिया है। यहाँ पे आप देखेंगे तो पंद्रह हजार रुपए का loan है, प्रोसेसिंग फीस नौ सौ एक रुपए है। यहाँ पे जीएसटी वन सिक्सटी के समथिंग है। हमारे अकाउंट में जो पेमेंट क्रेडिट होगा तेरह नौ सौ अड़तीस रुपए क्रेडिट किया जाएगा। और इंटरेस्ट रेट आप देख सकते हैं two point four nine per month है। उस ईयर में अगर आप कन्वर्ट करेंगे तो sixty seven point three percent है। तो हमें नौ सौ चौवालीस रुपए बताया जा रहा है। चार ई एम आई हमारी आएगी तीन हजार नौ सौ छियासी रुपए की। और पे यू हम यहाँ पे पे करना पड़ेगा हमें पंद्रह हजार नौ सौ चौवालीस रुपए। तो आप अगर इस loan को लेना चाह रहे हैं तो अप्लाई फॉर क्विक कैश के ऊपर आप क्लिक करेंगे, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको बताना होगा कि आप loan क्यों लेना चाह रहे हैं, पर्सनल एक्सपेंसेस है, मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा। तो जो भी आपकी नीड रहेगी वो आप टाइप करेंगे, उसका अप्लाई फॉर कैश इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो loan अप्लाई हो चुका और बैंक डिटेल्स हमें डालनी होगी और केवाईसी करनी होगी। ये पेमेंट हमारे बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए इसके लिए हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप अपना बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद रीटाइप करेंगे, उसके बाद यहाँ पे आईएफएससी कोड डालेंगे। अगर आपको नहीं पता तो सर्च आईएफएससी कोड के ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप इतनी डिटेल डाल देंगे। तो देखिए मैं यहाँ पे डिटेल डाल दूंगा। तो जैसे ही आप डिटेल डालेंगे तो आपको यहाँ पे आपकी बैंक यहाँ पे बताएगा। उस चेक ऑप्शन से ऐड अकाउंट आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऐड अकाउंट के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको एक बार फिर से आपकी Bank Account की डिटेल ये शो करेगा। तो अगर सही है तो यहाँ पे देखिए प्रोसीड का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको फिर से दो स्टेप करनी होगी। तो यहाँ पे आपको एक सेल्फी देनी होगी और वेरीफाई your KYC आपको करनी होगी। तो इसके लिए नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा I am ready, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है, तो आप अच्छे से उनको पढ़ेंगे। उस टेक my selfie के ऊपर आप क्लिक करेंगे। जो भी परमिशन आएगी आप उसको अलाउ करेंगे। तो आपके सामने आपका कैमरा ओपन हो जाएगा। को जब भी ये ग्रीन सिग्नल बनेगा आपको इमेज को कैप्चर कर लेना है। तो यहाँ पे जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स आपने दिए होंगे ये उनसे आप इमेज को वेरीफाई करेगा। तो आपको यहाँ पे कुछ देर वेट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने सेल्फी अपलोड कर दी है। स्कैन आईडी प्रूफ आपको करना होगा, इसके लिए आप पैन कार्ड दे सकते हैं। स्कैन एड्रेस प्रूफ करना होगा, इसके लिए आप आधार कार्ड दे सकते हैं। आप यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप डिटेल डाल देंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको कुछ डिटेल बताई जा रही है। तो यहाँ पे देखिए सेल्फी हमारा ग्रीन हो चुका है, बैंक डिटेल भी आ चुकी है, केवाईसी भी हो चुका है और नीचे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा कंफर्म एड्रेस, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको आपका एड्रेस दिखाया जाएगा। अगर सही है तो यहाँ पे देखिए फिर से एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा कंफर्म, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल देनी होगी। तो यहाँ पे आप अपने फादर का नाम देंगे, यहाँ पे मदर का नाम की शादी हो गई तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आपकी शादी नहीं हुई तो आप नो के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद करंट एड्रेस डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे एड्रेस का आपको पिन कोड डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं डिटेल डाल दूंगा। सारी डिटेल डालने के बाद देखिए यहाँ पे नीचे का ऑप्शन है कंटिन्यू, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको अपनी वर्क डिटेल्स यहाँ पे देनी होगी। तो वर्क डिटेल के लिए आप यहाँ पे बताएंगे आप कौन सी पोस्ट के ऊपर है, यहाँ पे आपके ऑफिस का एड्रेस, यहाँ पे ऑफिस का पिन कोड और उसके बाद इस चेक बॉक्स के ऊपर आप क्लिक करेंगे। फिर से आप कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करेंगे, सारी डिटेल डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए आपका loan यहाँ पे प्रोसेस दिखा रहा है। तो आपको यहाँ पे कुछ देर वेट करना है। जैसे ही आप वेट करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे बताएगा इनकम वेरिफिकेशन रिक्वायरमेंट। तो आपको अपनी जो भी इनकम है यहाँ पे वेरीफाई करानी होगी। वेरीफाई इनकम के ऊपर आप क्लिक करेंगे। क्या जिस बैंक में अकाउंट होगा वो आप यहाँ से चुनेंगे। तो हमारा एसबीआई में है तो हम एसबीआई क्लिक करेंगे। अगर ऐसा नहीं आता तो आप यहाँ पे टाइप कर लीजिएगा स्टेट बैंक, तो यहाँ पे डिटेल्स आ जाएगी। उसे आपको बताना होगा आपका अकाउंट ज्वाइंट है या सिंगल। तो यहाँ पे देखिए हमारा अकाउंट ज्वाइंट है, हम ज्वाइंट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन दिखा रहा होगा प्रोसीड, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप बैंक स्टेटमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। इसलिए आपको तीन महीने का अपना बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना होगा। उसके बाद आप प्रोसीड के ऊपर क्लिक करेंगे। दोस्तों जैसे ही आप अपनी इनकम वेरीफाई करा लेते हैं उसके बाद आपको ई मैंडेट का प्रोसेस करना होगा। पे आपको एक और प्रोसेस करनी होती, रजिस्टर टू ऑटो पे आपके ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल शो करेगा, यहाँ पे आपका नंबर रहेगा, यहाँ पे ईमेल आईडी और ये एनपीसीआई से अप्रूव्ड है और यहाँ पे आरबीआई से भी अप्रूव्ड है। तो ये प्लेटफॉर्म बिल्कुल सिक्योर है। इसके बाद नीचे आप देखेंगे कंफर्म एंड अपडेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे, कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे दोस्तों। उसके बाद ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना ऑटो पे सेटअप करना होगा। तो यहाँ पे आप दो तरीके से कर सकते हैं, आप चाहे तो यहाँ पे नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, आप चाहे तो डेबिट कार्ड से भी यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये ई मैंडेट का प्रोसेस होता है जिसके जरिए दोस्तों हर महीने आपकी ईएमआई अपने आप यहाँ से डेबिट कर ली जाती है। तो इसके लिए आप यहाँ पे देखिए रिकमेंडेड नेट बैंकिंग है, अगर आपके पास नहीं है तो नीचे आप डेबिट कार्ड के साथ जा सकते हैं, बट हमारे पास नेट बैंकिंग है तो मैं ऊपर वाले के ऊपर क्लिक करूंगा। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर देना होगा। ऑथेंटिकेट के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मैं डाल दूंगा। मोबाइल नंबर देने के बाद नीचे का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा ऑथेंटिकेट, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक करते हैं आपके सामने ये वाला पेज ओपन होगा। फिर से आपको यहाँ पे देखिए ऑथेंटिकेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे उसके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है प्रोसीड, आप इसके ऊपर क्लिक करके के बाद देखिए दोस्तों आपके सामने ये वाला ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आप प्रोसीड करेंगे। दोस्तों आप जो भी यहाँ से ये अलाउ का परमिशन मांगी जाएगी आप यहाँ से अलाउ अलाउ करते जाएंगे। दोस्तों हम आगे की प्रोसेस यहाँ पे नहीं करने वाले क्योंकि इस loan की नीड अभी हमें नहीं है, इसलिए हम इस loan को अभी डिसकंटिन्यू करेंगे। अगर फ्यूचर में हमें ज़रूरत रहती है तो हम यहाँ से अप्लाई कर लेंगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ जानकारी काफ़ी अच्छी लगेगी। फिर भी smartcoin से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है तो नीचे आप कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा एक जनवरी रिप्लाई देने की। चलिए मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।